नमस्कार, आप सभी का स्वागत है। मैं हूं निशा। आइए पूरी खबरें देखते हैं sangam news पर। प्रयागराज फाफामऊ के चर्चित दलित परिवार के चार लोगों की हत्या का मामला पुलिस ने एक तरफा प्यार में हत्या का मामला बताते हुए पूरे मामले का खुलासा किया है। ADG प्रेम प्रकाश खुद मामले का संज्ञान में लेते हुए एक सप्ताह के भीतर इस दर्दनाक मंजर से पर्दा हटाया। ADG ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके मामले का खुलासा करते हुए बताया कि एक युवक को पुलिस ने गिरफ्तार किया तो मामला खुला। यह युवक मृतक युवती को लगातार मैसेज करता था। युवती ने जैसे ही व्हाट्सएप पर I hate you लिखा, युवक को गुस्सा आ गया। उसने इस दिल दहलाने वाली घटना को अंजाम दिया। शुरुआती जांच में ही लड़की के फोन से एक तरफा प्यार का मामला सामने आ गया। मृतक लड़की के फोन खंगालने और फोन डिटेल से पुलिस को सारे सुराग मिल गए। पकड़ा गया युवक पवन लड़की को लगातार व्हाट्सएप पर मैसेज करता था और छेड़छाड़ भी करता था। पुलिस लगातार पकड़े गए युवक पवन से लगातार पूछताछ सभी बिंदुओं पर कर रही है। ADG के मुताबिक गिरफ्तार युवक से पुलिस पूछताछ में सहयोग नहीं कर रहा है। गिरफ्तार युवक को पुलिस जल्द करेगी डीएनए टेस्ट सहित उसके कपड़े का फॉरेंसिक जांच करने की कर रही तैयारी। युवक युवक के फोन डिटेल और उसके संपर्क के लोगों की जानकारी जुटाई जा रही है। युवती की पोस्टमार्टम रिपोर्ट में रेप की पुष्टि हो चुकी है।
थाना फाफामऊ क्षेत्र में चार व्यक्तियों की हत्या के संबंध में जो विवेचना की प्रगति से तथ्य आए थे, उसके आधार पर आज इसका खुलासा किया गया है, जिसमें एक अभियुक्त पवन सरोज, ये लगभग तेईस वर्ष का है और ये सजातीय है, मृतक पक्ष की जाति का है।
फ्रंट देखिएगा सर फ्रंट।
इनके द्वारा लगातार लड़की को परेशान किया जा रहा था, मोबाइल पर मैसेज भेज मैसेज दिए जा रहे थे और लड़की द्वारा उसको अस्वीकार किया जा रहा था, बार बार उसको मना किया जा रहा था। अंतिम मैसेज के आधार पर और सर्कमस्टेंशियल एविडेंस के आधार पर पवन सरोज की गिरफ्तारी की गई है और इनके द्वारा अभी विवेचना में सहयोग नहीं किया जा रहा है, लेकिन अभी तक ये बात सिद्ध हो गई है कि इनके द्वारा कुछ लोगों के सहयोग से हत्या की गई थी। नाम के बारे में इनके द्वारा कुछ नाम बताए गए हैं, जो नाम बार बार ये बदल बदल के बता रहे हैं। हत्या में जो शामिल अन्य लोग हैं उनके बारे में भी विवेचना जारी है। इनकी कॉल डिटेल्स, डीएनए प्रोफाइलिंग, उसके आधार पर अग्रिम कार्रवाई की जा रही है। जो अभी तक की नामजदगियां हुई थी, उन नामजदगी में उनका आपस में एक छोटा विवाद केवल मृतक पक्ष के भाई से था, उसे लेकर अभी तक कोई एविडेंस ऐसा सामने नहीं आया है कि उनके द्वारा हत्या की गई है। इस पर अभी भी जो इन्वेस्टिगेशन चलेगी, सभी कॉल रिकॉर्ड्स, डीएनए के जो रिजल्ट्स आएंगे, उनके आधार पर आगे कार्रवाई की जाएगी।
अच्छा, पुलिस को कैसे शक हुआ सर, क्या आधार रहा पुलिस का?
पुलिस के द्वारा जब मृतका का मोबाइल देखा गया तो उसमें कुछ मैसेज मिले थे।
और उसके साथ ही जब उन मैसेज के आधार पर पवन सरोज को पकड़ा गया तो पहले वो मना करता रहा कि मैंने कोई लड़की को मैसेज नहीं दिया, ना मैं लड़की को जानता हूँ। लेकिन जब उसको मैसेज दिखाए गए, उसका मोबाइल बरामद किया गया तो स्वयं के मोबाइल से उसमें मैसेज मिल गए। उसने गौरी मैम नाम से बच्ची का नंबर सेव किया हुआ था और जो मृतका की आयु है उसके प्रमाण हमें मृतका के मोबाइल से मिले हैं, जिसमें जून 96 उसकी डेट ऑफ बर्थ है, जिससे जो पोक्सो की धाराएं हैं वो भी इसमें कम की जा रही हैं। इसमें बलात्कार की पुष्टि हो चुकी है। इसमें जो निशान मिले हैं उसके प्यूबिक हेयर्स पे निशान पाए गए हैं और जो अभी तक परीक्षण रिपोर्ट आई है उसमें ये सिद्ध हुआ है कि वहाँ बलात्कार हुआ है, लेकिन कितने लोगों द्वारा किया गया है इसके बारे में मेडिकल ओपिनियन ली गई। जो अभी जो पोस्टमार्टम पैनल था उससे बातचीत की गई थी तो उनके द्वारा बताया गया कि जो इंजरीज़ हैं महिला के जो अंगों पर, वो उसमें काफ़ी सिमेट्री है, जिससे लगता है कि जो काटने की, मारने की जो क्या कार्रवाई की गई है उस युवती के ऊपर, वो एक युवक के द्वारा की गई है। लेकिन जो दूसरी जो इनकी माँ है मृतका की, वो भी, उसको भी मारा गया है, उनके साथ रेप की पुष्टि नहीं हुई है। व्यक्ति क्योंकि अनपढ़ है और एक तरफा प्यार करता था, उसे लेकर इस पर जब इसके शरीर की जांच की गई है तो प्राइमा फेसाई उस पर कुछ चोटों के निशान है जिसको ये स्वयं एडमिट कर रहा है। कुछ इसकी शर्ट पर निशान मिले हैं जिसको ये पान के निशान बता रहा है, लेकिन देखने में वो खून के निशान प्रतीत होते हैं। इनके कपड़े, इनके जितने भी वहाँ अन्य एविडेंस हैं उनको कलेक्ट कर हम एफएसएल भेज रहे हैं और डीएनए प्रोफाइलिंग के बाद ये मामला एकदम क्लियर हो जाएगा।
ठीक, thank you.
माघ मेला 2022 की तैयारियां अब और जोर पकड़ेंगी। माघ मेला के लिए मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने गुरुवार को उनसठ करोड़ रुपए का बजट की स्वीकृति दी थी। साथ ही एडीएम रैंक के अफसर को मेला अधिकारी बनाने पर भी सहमति बनी है। लखनऊ में हुई मुख्यमंत्री की बैठक में यह तय हुआ है कि मेले की तैयारियों में अब करीब डेढ़ महीने का समय बचा है। इसी में पेंटून पुल बनाने, तंबुओं का अस्थायी शहर बनाने और बिजली पानी की व्यवस्था की जाएगी। माघ मेले में सभी विभाग की टीम सक्रिय कर दी गई है। प्रयागराज के सरस्वती घाट में कल भारत और पाकिस्तान के बीच 1971 में हुई युद्ध की याद को खूबसूरत सैंड आर्ट तैयार किया गया। इलाहाबाद यूनिवर्सिटी के फाइन आर्ट्स के स्टूडेंट के जरिए यह सैंड आर्ट तैयार किए गए, जिसमें 1971 के युद्ध की आकृतियों को संगम की रेत के द्वारा पेश किया गया। इस सैंड आर्ट में दो टैंकों के जरिए इस युद्ध की प्रस्तुत किया गया।
समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव के निर्देश पर योगी सरकार द्वारा आयोजित टीईटी एग्जामिनेशन का पेपर लीक होने को लेकर आज जिलाधिकारी को ज्ञापन सौंपा गया, जिसमें चारों फ्रंटल के जिलाध्यक्ष, महानगर अध्यक्ष और तमाम पदाधिकारी मौजूद रहे। ये प्रदर्शन सपा नेता संदीप यादव के नेतृत्व में हुआ, जिसमें जिलाधिकारी कार्यालय में जमकर समाजवादी पार्टी जिंदाबाद, इनकलाब जिंदाबाद, भाजपा सरकार मुर्दाबाद के नारे लगाए गए।
अखिलेश यादव जिंदाबाद, जिंदाबाद जिंदाबाद, इनकलाब जिंदाबाद, जिंदाबाद जिंदाबाद। योगी सरकार होश में आओ, होश में आओ, होश में आओ। भाजपा सरकार होश में आओ।
इस दौरान सैकड़ों सपा कार्यकर्ताओं की मौजूदगी में एडीएम सिटी को ज्ञापन सौंपा गया।
प्रयागराज के nawabganj थाना क्षेत्र के बुदौना गांव में रहने वाले एक ही परिवार के चार सदस्यों सहित पांच लोग की अज्ञात वाहन से कुचलने से मौत हो गई। बताया जा रहा है कि पाल समाज के चार लोग एवं उनके पड़ोसी प्रतापगढ़ से बारात से सम्मिलित होकर एक ही मोटरसाइकिल पर सवार होकर वापस आ रहे थे कि सिंगवेरपुर के पास प्रयागराज लखनऊ हाईवे पर अज्ञात वाहन द्वारा टक्कर मार देने के कारण मौके पर मौत हो गई। पांचों मृतक व्यक्ति nawabganj थाना क्षेत्र के बुदौना गांव के रहने वाले थे। यह सभी एक ही मोटरसाइकिल पर बैठकर दावत से वापस आ रहे थे। बच्चों की मौत की खबर जैसे ही गांव पर पहुंची, पूरे गांव में कोहराम मच गया। इस विषय में जानकारी देते हुए सीओ सोरांव सुधीर कुमार ने बताया है कि घटना की सूचना पाते ही पुलिस द्वारा मृतकों के शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया गया और अज्ञात वाहन के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर विधिक कार्रवाई की जा रही है।
ये थाना nawabganj का ग्राम बुदौना के रहने वाले पाल परिवार के लोग प्रतापगढ़ से दावत से आ रहे थे और ऐसा पता चला है मौके पे कि एक ही मोटरसाइकिल पे पांच व्यक्ति थे, एक परिवार के ही चार लोग थे और एक पड़ोसी थे। किसी अज्ञात वाहन ने टक्कर मार दी जिनसे इनकी डेथ हो गई है। अज्ञात वाहन के खिलाफ मुकदमा लिखकर विधिक कार्रवाई की जा रही है और शवों को पोस्टमार्टम के लिए मोर्चरी भिजवा दिया गया है।
अभी खबरों में बस इतना ही। आप sangam news को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए और आप देखते रहिए sangam news. नमस्कार।